प्रणाम आप सभी को, मेरा नाम रोशन है, दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मशुहूर हिंदी कथागार अमरकांची के लिखी एक बहुत ही लोग प्रिये कहानी जिसका सेशक है काली छाया, तो आये सुरू करते हैं कहानी क्या पाठ एक काली छाया उस ओर बढ़ रही थी, भादो की अंधेरी रात, उपर आकाश एक टोप की तरह पहला था, जिसमें तारे जुगनुओं की तरह चमक रहे थे, जीने के पास दो खाटे पड़ी थी, पतली और गहरी, एक पर सोलह या सत्रह वर्स की एक लड़की सोई थी, देह क पॉमल और पुष्ट, वह एक मैली कुचैली साडी पहने थी, टांगे नंगी घुटनों से कुछ उपर तक, उसके खुले बाल नीचे लटक रहे थे और उभरी छातियां नहशब्द सांसों पर लहरों की तरह उठ गिर रही थी, दूसरी खाट पर लगभग पचास वर्स क एक अधेड इस्त्री थी, अकेली नहीं बलकि एक तीन वर्सी बच्चे के साथ, जो कालब भुजंग और नंगा था, सारे मुहले में बड़ी जातियों और कुछ गरीब जातियों के लोग इसी तरह अपने घरों के सामने चारपाईया निकाल कर सोय थे, वह काली चाया जव पार पार कर लड़की को निहारा, उसके चेहरे को तथा उठती गरती चातियों और अधनंगी चिकनी टांगों को भी, फिर उसने अपना दाहिना हाथ लड़की की गर्दन पर इस तरह रख दिया कि दो कनिष्ठ उंगलियां उसके कपोल पर कापने लगी, देह हिलने पर भ खड़ी हो गई, कहीं कुछ नहीं, सिर्फ मच्छरों की बन बना हट, चाया फिर जो की लड़की कुन मुनाई, चोर, अचानक दूसरी खाट पर से अधेर इस्तरी उचल कर खड़ी हो गई, और चाति पर हाथ पीट कर उत्ते जित हकलाय स्वर में चिला उठी, चोर, हाए मे उसका चहरा चारो और घूम गया, चार पाईया ही चार पाईया, उसने लपक कर अधेर इस्तरी के मुह पर हाथ रख दिया, परंतो ठीक उपर, खुली छत पर, सुरसती के बाबू की नींद खुल गई थी, उसने जहाग कर नीचे देखा, उसकी बुद्धी तेज थी, और शरीर मजबूत, इसलिए यह सोच कर कि उसकी पतनी का कोई गलंग होट रहा है, उसने एक छण की देर किये बगएर वहीं से नीचे छलांग लगाई, उसका निशाना अचूक था, और वह फौरन से पेस्तर एक निपुन घुरसवार की तरह काली छाया की पीट पर नजराया हाँ इस प्रयास में उसकी बाई टांग का नरहर सुरसती की मा के मुह से जालागा, जिसके कारण उसको तच्छन कुछ विसेस गालियां भी सुननी पड़ी, हंगामा मच गया, लोग अपनी चारपाईयों से उठकर आखे मलते हुए दोडे, उन सैनिकों की तरह जो खतरे का बिगुल बजने पर अपने सिविरों से भरभरा कर निकल पड़ते हैं, अब सुरसती के बाबू का क्रोध खूटा तुराए भैसे की तरह उन्मुक्त हो गया, वह उचल उचल कर उस काली चाया को मारते हुए गरजने लगा, तु कौन है बे, हरामी, साले, तेरी यहां आने की हिम्मत कैसे पड़ी, अब भी तेरे जैसे चार पांच को कांख में दबा कर कोसो दोड़ जाओ, पुरानी हड़ी है बेटा, क्या तुने नहीं सुना की रगुवीर पर कतल का मुकदमा चला था, वही रगुवीर गवाला हुँ मैं, साले सच सच बता, परन्तु दुरभा बना कर खड़े हो गए, गोया मदारी का खेल देख रहे हूँ, एक सज्जन अपने साथ टॉर्च भी ले आये थे, जिसकी रोशनी भुख भुख जल कर अपने सीमित उद्देश्य को पूरा कड़ने लगी, वह काला नहीं था, हलका सामला रंग, उम्र 20-22 और शरीर लंबा परंतु पतला, वह एक कत्थई रंग की लूंगी और फटी बनियान पहने था, मुह चप्टा और आखे छोटी-छोटी, मार पढ़ने से उसके बाल अस्तव्यस्त हो गए थे और होठों से खून बाह रहा था, फिर भी वह क्रोध में भीड को इस तरह देख रहा था, जैसे कच्चा ही चबा जाएगा, कौन है भे तू, मौले में चोड़ी करने की तरी हिम्मत कैसे पड़ी, किसी सरीफ व्यक्ती ने पूछा, चोरी वरी मैंने नहीं की, उसने देह एट और गर्दन जटक कर उद्धत भाव से उत्तर दिया, तो क्या तू यहां तीरत करने आया था, सच सच बता देगा तो हम छोड़ देंगे, नहीं तो समझ ले, साहब मैं घर जा रहा था, नेरा बहुत था, तो रास्ता भटक गया और खाट से लड़ गया, जूट सफेद जूट, रगोबीर आगे बढ़कर हाथ भांज भांज कर चिलाने लगा, साले को मैंने अपनी अच्छे कुटम मस के कुछ भी नहीं बताते, कोई चिलाया, सभी ने इसका समर्थन किया, और भीड में से चार-पाच व्यक्ति निकल कर उसे पीटने लगे, बुरी तरह, अस्थान की परवाह किये बगैर वे हाथ पैर चला रहे थे, उसने सचमुच पहले मार को बहादु इसे बरदास्त करने की कोशिश की, कभी वह बाईयोर जुग जाता, तो कभी दाईयोर, और कभी वह मारने वाले को घूरता वनमानुष की तरह, फिर अचानक वह जोर से चिला पड़ा, अरे मार डाला रे, मारने वालों के हाथ सहसा रुक गए, सच मुच उन्होंने विश् नहीं किया था कि ऐसा बदमाश आदमी इतने दैनिय स्वर में करंदन कर सकता है, अच्छा, तो सच-सच बता कि कहां का रहने वाला है, क्यों आया था तू यहां, शहर का है या किसी गाउं दिहात का, अरे अभी और मारिये सहब, जम कर पिटाई कीजिए, अगर इस तरह छो फिर तेजी से प्रहार होने लगे, जैसे स्विच दबाने से कोई चक्की चलना सुरू हो जाए, वह फिर डांक डांक चलनाने लगा, इसके अलावा वह और कुछ बताने का नाम भी नहीं लेता था, अब निसकरिये खड़े लोगों में से कुछ धीरे धीरे बाते करने लग अगर पुलिस इमानदार हो, तो यहां एक भी चोड़ी न हो, कुछ वर्स पहले ही, यहां एक ऐसा जबरदस्त कोतवाल आया था, कि एक ही हपते की कारवाई के बाद सभी अपराधी जिला चोड़ कर भाग गये, इसको पुलिस के हवाले कीजिये साहब, पुलिस वाले ही इ अर्थता महसूस भी कर ली थी, ऐसे भयांकर अपराधी इस तरह थोड़े काबू में आते हैं, पहले उन्होंने यह सोचा कि कोई जाकर पुलिस को यहीं बुला लाए, लेकिन जब उनको यह ख्याल आया कि इसके लिए भी किसी को सचमच कोतवाली जाना ही पड़ेगा, तो वे चिंता में पड़ गएं, फिर यह निश्या किया कि तीन चार व्यक्ती चोर को ही कोतवाली ले जाएं, कौन जाएं, एक तगड़े व्यक्ती से कहा गया, तो उसको सहसा पेट में दर्ध होने लगा, इसके बाद तो कई लोगों ने यह राय दी कि इस समय कोतवाली में ल परता है, अत एव डर है कि चोर के साथ ही हमला करके इसको कहीं छोड़ा न ले, फिलाल इसको इस पेर में रसी से बांध दीजिए, सबेरे पुलिस को दे देंगे, किसी ने जम्हाई लेते हुए रास्ता सुझाया, इस उपाय को सभी ने पसंद किया, वहां से 50-60 कदम की द हो, सभी अपने शिविरों में गायब हो गए, अब चारों और सिर्फ खाटे ही खाटे नजारा रही थी, जीने के पास ही उन दोनों खाटों के पास एक और खाट पड़ गई थी, सुरसती के बाप की, वैसे ही खामोशी, घना अंधेरा, दूर से कुछ कुछ कुटों के प्रस्न चिन्ने की तरह, अब वह अजगर से लटने लगा, शरीर को बाएं और दाएं एटते हुए, काफी देर तक उसने कोशिश की और अंत में ठक गया, उस पर काफी मार पड़ चुकी थी, उसका सरीर कई जगा फट गया था, उसके दात और नाक से खून बह रहा था, उसके बनियान फट गई थी, विशिस रूप से दाहिनी आस्तीन चितरी चितरी हो गई थी, रात गुजरने लगी, हवा कुछ तेज हो गई, कभी कभी सरक पर धूल उड़ जाती, दूर कहीं एक मुडगा बोला, पुर्वी छितिज पर एक हलका उजाला पुतने लगा, वह ना मालूम क्या क्या बोलता रहा, छेतिज का उजाला और चटक हो गया, दो आदमी हाथ में लोटा लिये, उधर ही आते नजराएं, पास आकर वे रुक गएं, परन्तों उनको बड़ा अश्चड़ी हो रहा था, रात के समय जिसको उन्होंने दैत्ते से कम भयांकर नहीं सम अब पावन प्रभात में उनके दिल उधारता करुणा और पश्चाताप से भर गये थे, चोर नहीं है यह, कैसा चोर साहब, मैं तो उस समय यह कह रहा था, छोर देना चाहिए, बेकार में, उन्होंने अपने सिर हिलाएं, शायद दयापुरवक, फिर वे घूम कर तेजी से अपने गंतव्वे की और पढ़ गये, उसने एक छाड़ तक उनको जाते देखा, अचानक बहुत जोर जोर से चिलाने लगा, अब कोई सामने आये तो बताओं, चोर होगे तुम, तुम्हारे बाप दादा, मैं अपनी मेहनत की कमाई खाता हूं, जिसको सुनना हो सुन ले, इसी सहर में एक खपते तक भोग से तरपता रहा, पर किसी साले के सामने हाथ नहीं पहलाया, अब इसी सहर में रिक्षा चलाता हूं, जिसको जो कुछ करना है कर लो, जो कभी चोरी की हो, तो मुझे कोड फूटें, गरीब हूं तो क्या, मेरा दिल राजा है, चलेगा मेरे स कोई, मैं उसको घर पर रखकर महीनों मुफ्त खिलाऊंगा, है कोई माई का लाल, वह खूग गरज तरप रहा था, जैसे किसी फिल्म का मजदूर नेता कोई क्रांतिकारी भाशन दे रहा हो, अंधकार काफी जीना पड़ गया था, और उसके चेहरे की रेखाएं उभर रही साहब, यह तो गलत है, हाँ, चोर होता तो क्या यही घर रह गया था, बेकार में बहुत मार खा गया, खोल दीजिये रसी, चलिये चलिये, सबेरे ही मुझे एक जगह जाना है, वे जब चले गये तो वह और जोर जोर से गरजने लगा, इस महले पर बजजर गिरे, सब का ना मुझे घर बनवाए हैं, खुद चोर हो, चोर, हे इस्वर, हे इस्वर, सचमुच उसका मुह गुस्से से खूब लाल हो गया था, आँखे सिकुड गई थी, वह जैसे सारे महले को खड़े ही निगल जाएगा, और कभी सिर को उपर उठा कर आकाश की और निहार लेता, गोय या वह इस्वर के आने की प्रतिक्षा कर रहा हो, महले के लोग जाग गये थे, वे अब उसके सामने आकर खड़े हो गये थे, सभी अचंबे से देख रहे थे और कुछ मुस्कुरा भी रहे थे, वह अब आकाश की और मोह करके किसी दार्शनिक की तरह बोला, कलियुग आ ग फल मिलेगा, सभी दोखे बाज हैं, जूटे, बेईमान, वह आएं बाएं साएं धारा प्रवाह बोल रहा था, भीड में सभी मुस्कुरा रहे थे, कापते होठो से, वे सच मुच मन ही मन पस्चताप कर रहे थे, कुछ लोग धार्मिक और नैतिक रूप से डर भी गये थे, विशेश रूप से सुर्सती का बाप, और कुछ लोग इसली भी भैखा रहे थे, कि कहीं वह पुलिस से पकड़वा न दे, ऐसे लोगों की आखे बड़ी तेज होती हैं, छोड़िये साहब, खोल दीजे इसकी रस्सी, वह चोर वोर नहीं है, किसी ने गुस्से में कहा, हाँ, छोड़िये, देश के लोग भूखो मर रहे हैं, इस अंतिम वाक्ये पर सभी का बहुत गहरा असर पड़ा, और कुछ लोगों ने दयाप और उपकार आदी की भावनाउं से उत्साहित होकर उसकी रस्सी खोल दी, वह सहसा चलना सका, उसके पैरों में जिंजिनी पड गई थी, दो कदम बढ़कर वहाँ खड़ा हो गया, कुछ खाने को दे दो बेचारी को, कोई दयापोर नस्वर में बोला, चाय पियोगे भाई, सहसा उसने बहुत जोर से थूकी आवाज करते हुए जमीन पर थूका, और भीर को घूर कर तेजी से चलता बना, शान से छाती आगे निकाले हुए, कुछ लोग हस परे, फिर भीर छट गई, कुछ देर में लोग उस घटना को भी भूल गए, लेकिन जीने के पास जो कोटरी थी, उसमें एक जवान लड़की जमीन पर सिर पटक पटक कर बुरी तरह रो रही थी, दोस्तों उम्मीद करता हूँ, यह कह आनिया आपको पसंद आई होगी, ऐसे ही धेरो कहानिया सुनने के लिए आप हमसे जुड़े रहें, बहुत बहुत धन्यवाद